ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शशिकांत यादव। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने आजादी का अमृत महोत्सव के साल में लोगों से हर घर तिरंगा अभियान को सफल बनाने का आह्वान किया। सीबीएसई ने आज कक्षा दसवीं और बारहवीं के परिणाम घोषित किए। भाजपा किसान मोर्चा ने प्रदेश में रासायनिक खाद की कमी और अघोषित बिजली कटौती को लेकर आज सहकारी समितियों के सामने विरोध प्रदर्शन किया और सुकमा जिले के फूलबगड़ी इलाके में हुई मुठभेड़ में एक माओवादी मारा गया। मौके से एक देशी कट्टा भी बरामद। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हर घर तिरंगा अभियान सशक्त करने का आह्वान किया है। इस वर्ष देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। ट्वीट में श्री मोदी ने लोगों से तेरह से पंद्रह अगस्त तक अपने घरों पर राष्ट्रीय तिरंगा फहराने की अपील की है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज के दिन यानी 22 जुलाई को हमारे इतिहास में विशेष स्थान है। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस को आज ही के दिन राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा अंगीकार किया गया था। वहीं सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने सभी देशवासियों से हर घर तिरंगा अभियान में शामिल होने का आग्रह किया है। एक ट्वीट में श्री ठाकुर ने कहा कि साहस, शांति और सच्चाई का प्रतीक तिरंगा हर भारतीय का गौरव है। द्रौपदी मुर्मू देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति होंगी। प्रधान न्यायाधीश न्यायमूर्ति एन वी रमन 25 जुलाई को संसद के केंद्रीय कक्ष में उन्हें राष्ट्रपति पद की शपथ दिलाएंगे। द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति पद पर आसीन होने वाली पहली जनजातीय महिला हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति निर्वाचित होने पर छत्तीसगढ़ की जनता की ओर से बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। मुख्यमंत्री ने ट्वीट के माध्यम से श्रीमती मुर्मू को बधाई देते हुए कहा कि भारतीय गणराज्य के संवैधानिक संरक्षक के रूप में आपके हाथों में देश के नागरिकों के लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा का गौरवशाली इतिहास सुरक्षित रहेगा। उधर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने भी श्रीमती मुर्मू को राष्ट्रपति चुने जाने पर बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। उन्होंने कहा कि देश में पहली बार आदिवासी समाज की महिला को संवैधानिक प्रमुख चुना गया है। वहीं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि भारत ने विश्व की संपूर्ण आदिवासी बिरादरी को संदेश दिया है कि भारत का राजनीतिक नेतृत्व सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के ध्येय पर चलता है। इस बीच द्रौपदी मुर्मू के राष्ट्रपति चुने जाने पर छत्तीसगढ़ में जश्न का माहौल है। रायपुर, जशपुर, नारायणपुर, बस्तर और बिलासपुर सहित प्रदेश के कई इलाकों में लोगों ने ढोल नगाड़ों के साथ खुशी मनाते हुए रैली निकाली। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने आज कक्षा दसवीं और बारहवीं के परिणाम घोषित कर दिए। बारहवीं कक्षा में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों का प्रतिशत बयानवे दशमलव सात एक रहा। इनमें छात्रों का प्रतिशत इक्यानवे दशमलव दो पांच और छात्राओं का चौरानवे दशमलव पांच चार प्रतिशत रहा। वहीं कक्षा दसवीं में चौरानवे दशमलव चार प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए हैं। इनमें पंचानवे दशमलव दो एक प्रतिशत छात्राएं और तिरानवे दशमलव आठ प्रतिशत छात्र शामिल हैं।
छत्तीसगढ़ विधानसभा के मानसून सत्र के तीसरे दिन आज सदन में प्रदेश में समर्थन मूल्य पर हुई धान खरीदी के भुगतान का मुद्दा गूंजा। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक के सवाल के जवाब में खाद्य मंत्री अमरजीत भगत ने बताया कि किसानों को इंक्यावन हजार करोड़ रूपए से अधिक का भुगतान किया गया है। इस पर नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि इसमें से तीन चौथाई राशि केंद्र सरकार ने और बाकी की राशि राज्य सरकार ने दी है। चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि केंद्र सरकार से कोई राशि नहीं मिली है। सरकार के जवाब से असंतुष्ट होकर विपक्षी सदस्यों ने सदन से बहिर्गमन कर दिया। वहीं आज सदन में भिलाई इस्पात संयंत्र में लगातार हो रही दुर्घटनाओं का मुद्दा गूंजा। प्रश्नकाल में कांग्रेस विधायक देवेंद्र यादव ने बीएसपी संयंत्र में हुई घटनाओं का मामला उठाया। जवाब में मंत्री शिवकुमार डहरिया ने बताया कि संयंत्र में दुर्घटना के कारण पिछले तीन वर्षो में पंद्रह लोगों की मौत हुई है। इस दौरान चार मृत श्रमिकों के परिजनों को अनुकंपा नियुक्ति दी गई है। मंत्री के जवाब से विधायक देवेंद्र यादव ने असंतुष्टि जताई। वहीं विधानसभा अध्यक्ष ने मंत्री से संयंत्र को कड़े निर्देश देने को कहा। सदन में आज नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने ध्यानाकर्षण सूचना के जरिए बिलासपुर मंडल में कैंपा के माध्यम से किए गए कार्यों में भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि बेलगहना परिक्षेत्र में काम नहीं करने के बाद भी पंद्रह व्यक्तियों के खातों में लाखों रूपये शासकीय राशि का गबन किया गया, लेकिन दोषियों पर कार्रवाई नहीं की जा रही है। इसके जवाब में वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने कहा कि कोटा उप वन मंडलाधिकारी के जांच प्रतिवेदन में अनियमितता दिखाई दे रही है। इसका उच्च अधिकारियों द्वारा परीक्षण किया जा रहा है। अंतिम जांच प्रतिवेदन प्राप्त होने के बाद दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। विधानसभा में आज विधायकों के वेतन वृद्धि के लिए पेश किया गया विधेयक पारित कर दिया गया। विधायकों को अब प्रतिमाह एक लाख साठ हजार रूपये वेतन मिलेगा। पहले यह पंचानवे हजार रूपये प्रतिमाह था। इसके साथ ही विधायकों के चिकित्सा और टेलीफोन भत्ते में पांच पांच हजार रूपये की वृद्धि की गई है। वहीं निर्वाचन क्षेत्र के भत्ते में भी पच्चीस पच्चीस हजार रूपये की बढ़ोतरी की गई है। जांजगीर चांपा जिले में पिछले दिनों एक महिला के साथ हुए दुष्कर्म और उसकी हत्या के मामले की शीघ्र तथा निष्पक्ष जांच कर पीड़िता को न्याय दिलाने के लिए राज्यपाल अनुसुईया उइके ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को पत्र लिखा है। राज्यपाल ने घटना की संवेदनशीलता को देखते हुए मामले की त्वरित सुनवाई के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट की व्यवस्था करने को कहा है। राज्यपाल ने इस घटना पर चिंता व्यक्त करते हुए राज्य में कानून व्यवस्था को मजबूत करने को कहा है ताकि हर क्षेत्र में महिलाएं सुरक्षित हों और इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो। गौरतलब है कि बीते चौदह जुलाई को पीड़िता के परिजनों, जनप्रतिनिधियों और सामाजिक संगठनों ने राज्यपाल से मिलकर उन्हें पूरे घटनाक्रम की जानकारी देकर त्वरित न्याय दिलाने का आग्रह किया था। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR.
Twitter handle C G A I R news और हमारा यूट्यूब चैनल है CHHATTISGARH AIR news. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना और मौसम आधारित फसल बीमा के संबंध में किसानों की शिकायतों की ऑनलाइन सुनवाई तथा निदान के लिए किसान शिकायत निवारण पोर्टल जी एफजीआर तैयार किया गया है। इस पोर्टल को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में कल छत्तीसगढ़ में लॉन्च किया गया। शिकायतों के निदान में इस पोर्टल की उपयोगिता और मूल्यांकन के बाद यह देश के सभी राज्यों में लागू किया जाएगा। इस पोर्टल के शुरू होने से किसानों को अब फसल बीमा संबंधी शिकायतों के निराकरण के लिए किसी कार्यालय का चक्कर लगाने की जरूरत नहीं होगी, न ही लिखित में आवेदन देना होगा। किसान टोल फ्री नंबर एक चार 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 सात पर कॉल कर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कृषि और जल संसाधन मंत्री रविन्द्र चौबे की अनुशंसा तथा अभनपुर और धरसींवा के विधायक सहित किसान संगठनों की मांग को देखते हुए गंगरेल बांध से सिंचाई के लिए तत्काल पानी छोड़ने के निर्देश दिए हैं। प्रमुख अभियंता इंद्रजीत उइके ने बताया कि गंगरेल बांध में पर्याप्त जलभराव है। गंगरेल बांध की नहर से रायपुर, आरंग, धरसींवा, बलौदाबाजार, भाटापारा, लवन पलारी और धमतरी क्षेत्र के किसानों को खरीफ फसलों की सिंचाई के लिए पानी मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा ने प्रदेश में रासायनिक खाद की कमी और अघोषित बिजली कटौती को लेकर आज राज्य के विभिन्न स्थानों में सहकारी समितियों के सामने प्रदर्शन किया। भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष श्याम बिहारी जायसवाल ने बताया कि इस विरोध प्रदर्शन में बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए। इन कार्यकर्ताओं ने कुछ सोसायटियों में तालाबंदी करने की भी कोशिश की। श्री जायसवाल ने कहा कि प्रदेश में किसान खाद की कमी से जूझ रहे हैं और खाद माफिया लगातार रासायनिक खाद की कालाबाजारी कर रहे हैं। उन्होंने प्रदेश के किसानों को नकली और अमानक वर्मी कम्पोस्ट बेचे जाने का भी आरोप लगाया। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत प्रदेश के किसान सिंचित और असिंचित धान के अलावा अरहर, मूंग, उड़द, मक्का और उद्यानिकी फसलों का बीमा इकतीस जुलाई तक करा सकेंगे। कृषि मंत्री रविन्द्र चौबे ने किसानों से इन फसलों का बीमा कराने की अपील की है। उन्होंने कहा कि खरीफ फसलों के लिए किसानों को प्रीमियम राशि का मात्र दो प्रतिशत और उद्यानिकी फसलों के लिए प्रीमियम राशि का मात्र पांच प्रतिशत अंशदान के रूप में देना होता है। किसान छोटी सी राशि जमा कर बड़े जोखिम से बच सकते हैं। सुकमा जिले के गोगुंडा पहाड़ी पर आज सुरक्षा बलों और माओवादियों के बीच मुठभेड़ होने की खबर है। यह मुठभेड़ मुलेर वागू नाला के पास जंगलों में हुई। जिले के पुलिस अधीक्षक सुनील शर्मा ने बताया कि फूलबगड़ी थाना क्षेत्र के तहत हुई इस मुठभेड़ में एक माओवादी मारा गया है। इलाके की तलाशी के दौरान मारे गए माओवादी के शव के साथ ही एक देशी कट्टा भी बरामद किया गया है।
वहीं सुकमा जिले के पोलमपल्ली में माओवादियों ने एक ग्रामीण की हत्या कर दी है। जिले के पुलिस अधीक्षक सुनील शर्मा ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि किराना दुकान चलाने वाले मड़कम जोगा के घर बीती रात माओवादी घुस गए और लाठी तथा धारदार हथियार से उनकी हत्या कर दी। हत्या के बाद माओवादियों ने मृतक के वाहन में आग लगा दी। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत रेलवे द्वारा अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर, रायपुर और नागपुर मंडल द्वारा क्षेत्र के चयनित पचहत्तर रेलवे स्टेशनों में मोटरसाइकिल रैली का आयोजन किया गया। इसके साथ ही इन स्टेशनों के अंतर्गत आने वाले स्टेशन परिसर, रेलवे कॉलोनी और पार्क और तालाबों के किनारे पौधे लगाए जा रहे हैं। यह अभियान पंद्रह अगस्त तक चलेगा। अब कुछ अन्य खबरें संक्षेप में। दुर्ग स्थित दाऊ वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर एन पी दक्षिणकर को केंद्रीय रक्षा मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय कैडेट कोर में कर्नल कमांडेंट की मानद उपाधि से अलंकृत किया गया है। रायपुर के शंकर नगर स्थित शासकीय शिक्षक शिक्षा महाविद्यालय में 2022-24 के लिए एमएड और बीएड अभ्यर्थियों की अनंतिम चयन सूची जारी कर दी है। अभ्यर्थी 26 जुलाई तक दावा आपत्ति प्रस्तुत कर सकते हैं। जांजगीर चांपा जिले के लखाली गांव में दोपहिया वाहनों की आपस में भिड़ंत होने से पांच लोग घायल हो गए, जिनमें से चार की हालत गंभीर बताई जा रही है। और राजनांदगांव जिले में मुद्रा लोन दिलाने के नाम पर दो लाख रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। ठेलकाडीह थाना पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने आजादी का अमृत महोत्सव के साल में लोगों से हर घर तिरंगा अभियान को सफल बनाने का आह्वान किया। सीबीएसई ने आज कक्षा दसवीं और बारहवीं के परिणाम घोषित किए। भाजपा किसान मोर्चा ने प्रदेश में रासायनिक खाद की कमी और अघोषित बिजली कटौती को लेकर आज सहकारी समितियों के सामने विरोध प्रदर्शन किया। और सुकमा जिले के फूलबगड़ी इलाके में हुई मुठभेड़ में एक माओवादी मारा गया। मौके से एक देशी कट्टा भी बरामद। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।